स्वागत है आपका मेरे चैनल Dhiraj gupta tv में। आज मैं आपको एक ऐसे शहर के दर्दनाक इतिहास के बारे में बताने जा रहा हूं जहां लोग ज्वालामुखी विस्फोट होने के कारण पूरा शहर कुछ ही सेकंड में लावा के चपेट में आ गया। बीस हजार लोग की मौत पल भर में हो गई और वे पत्थर बन गए। यह बात है उनासी ईस्वी के, जब पोम्पेई शहर अपने समय का काफी प्रसिद्ध शहर हुआ करता था। इस शहर के पास एक ज्वालामुखी था जिसका नाम माउंट वसुवियस था। यह ज्वालामुखी प्रसिद्ध ज्वालामुखी था, जिसका मतलब यह है कि इसमें कभी भी विस्फोट हो सकता है, कोई गारंटी नहीं है। उस समय पोम्पेई के लोगों को ज्वालामुखी के विषय में कुछ खास नहीं मालूम था, इसके लिए वह खतरे से अनजान थे। जब ज्वालामुखी अचानक विस्फोट हुआ, तब यह कोई साधारण विस्फोट नहीं था, बल्कि इतना भयंकर था कि 10 किलोमीटर का एरिया जलकर राख हो गया। इस बात का अंदाजा पोम्पेई शहर के लोगों को नहीं था। विस्फोट के कुछ ही सेकंड में ही लावा शहर में घुस गया। तब शहर का तापमान 250 डिग्री हो गया, जो इंसानों की मौत के लिए काफी है। आपको जानकर हैरानी होगी कि इस घटना में 100-200 लोग नहीं, बल्कि पूरे बीस हजार लोगों की मौत हो गई थी, जो यह शहर की आबादी थी। एक भी लोग या एक भी जानवर जिंदा नहीं बचा था। मरने के बाद सभी लोग तेरह से बीस फुट लावे की राख में नीचे दफन हो गए। हैरानी की बात यह है कि इस शहर को गायब हुए हजारों साल बाद भी दुनिया को पता नहीं चला कि यहां एक जिंदा शहर था। दुनिया को पोम्पेई शहर के बारे में 1748 में पता चला, जब कुछ टूरिस्टों को अजीबोगरीब आकार की मूर्तियां मिलीं। यह देख पर्यटक काफी हैरान थे, जो पत्थर का बन गया है। जब आसपास के इलाके की खुदाई की गई तो एक पूरा का पूरा शहर निकल आया और तब जाके दुनिया को पता चला। अगर आपको इस विषय को लेकर किसी भी तरह का सवाल है तो कमेंट करके पूछिए, और जानकारी अच्छी लगी तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।